Nkrj Bharat news से मैं नरेंद्र कुमार। आज हम बात करेंगे अलवर लोकसभा चुनाव की। अलवर लोकसभा चुनाव के अंदर सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी ने केंद्रीय मंत्री, जो कि वन एवं पर्यावरण मंत्री हैं भूपेंद्र यादव, उनको उतार दिया और कांग्रेस से खबर आई कि lalit yadav को भी कांग्रेस पार्टी ने अपना प्रत्याशी बना दिया। यहाँ पर जो मेरे साथ अलवर की जनता मौजूद है, उनसे पूछेंगे कि वो किसको वोट देंगे, किसके क्या मुद्दे रहेंगे और इस प्रत्याशी को वो वोट करेंगे।
जीतेगा तो भाई ललित ही है से अपने तो।
अच्छा, जीतेगा तो ललित, आपने तो जीता हुआ मान रखा है। सबसे पहले तो ये बताओ किसको वोट करोगे अब की बार?
साहब अपन तो मोदी जी को देंगे।
अच्छा, मोदी जी को वोट करना आपकी इच्छा है, करो, पर ऐसा मोदी जी ने क्या कर दिया कि आप मोदी को ही वोट करोगे?
बिल्कुल।
भूपेंद्र यादव को वोट ना करके आप मोदी को वोट कर रहे हो।
ना साहब मोदी का चेहरा वोट दे रहा अपन तो।
मोदी के चेहरे पे वोट दो। अच्छा, मोदी जी के कोई ऐसे दो या तीन कार्य बता दीजिए ताकि लोगों को लगे कि आप वास्तव में ही मोदी को वोट देंगे।
दुनिया भर की रेल चला दी, दुनिया भर का देश विदेश तक वह को नाम रोशन हुए मंदिर बना दिया।
बाबा, आपकी बार लोकसभा में किसको वोट करोगे आप?
साहब मैं तो सदा से कांग्रेस का देता है और कांग्रेस का ही दूंगा।
अच्छा, कांग्रेस पार्टी ने ऐसा क्या कर दिया आपके लिए कि आप हमेशा से ही कांग्रेस?
कांग्रेस पार्टी ने तो वो कर दिया ना तो हमारी जमीन थी, ना प्लॉट था, ना मकान थे, फ्री बना के दिए हैं। मैं पैंसठ सत्तर के करने जा रहा हूँ साहब, मेरी तो पेंशन भी बंद कर दी मोदी ने, वोट दूंगा कैसे?
पेंशन तो बाबा राज्य सरकार का अधिकार है ना।
ना राज्य सरकार यहाँ मुख्यमंत्री भी तो राज होगा ही है मोदी का।
पेंशन कितने, कितने महीने से नहीं मिल रही है आपको?
कई महीने से बंद, बंद कर रखी है मेरे को।
कितने महीने हो गए लगभग? कुछ भाजपा आई उसके बाद से बंद हुई है।
पिछले साल ही भाजपा आते ही
भाजपा आते ही आपकी पेंशन बंद हो गई।
आते ही एकदम बैंक लग गया।
आपने सत्यापन कराया था इसका?
सत्यापन करवाया ना, सत्यापन हो, हो जब ना करते नहीं है।
देखिए जी, ऐसा है कि मोदी जी ने जो काम किए हैं देश के लिए वो काफ़ी हित में किए हैं। जैसे O R O P one rank one pension force के लिए ये काम बहुत अच्छा किया। काफ़ी दिनों से ये मुद्दा अटका हुआ था। एक जो राम मंदिर जो कि उन्नीस सौ छियासी से वहाँ लॉक लगा हुआ था, ठीक है जी। और एक अपना ये धारा तीन सौ सत्तर कश्मीर में
पैंतीस ए की बात कर रहे हो आप।
हाँ, पैंतीस एक।
ये कैंडिडेट है ना जो बीजेपी का ही भारी कैंडिडेट है, हम तो इस दलित, दलित, दलित को, दलित कांग्रेस वाले, दलित हैं, मंडावर वाले इसको करेंगे लोकसभा में।
तो देखो, दो ही, एक ही जाति के प्रत्याशी को टिकट दी गई है। अगर कोई अच्छा और उम्मीदवार अदर जाति से आता है तो हम उनको भी वोट दे सकते हैं।
तो क्या इस बार चुनाव में जाति का फर्क रहेगा?
जातिवाद के आधार पे तो टिकट ही मिली है सब। ये जातिवाद के आधार पे तो पार्टियां टिकट देती है।
अच्छा, दोनों पार्टियों से आप नाराज हैं क्या?
जातिवाद का आधार अगर चलो मोदी की लहर मान लें हम कि भाई पूरे भारत में मोदी की लहर है तो जाति से हटके यहाँ टिकट दें, तब पता लगे कि मोदी की लहर है या नहीं।
मुद्दे क्या क्या होंगे अगर लोकसभा की बात करें तो?
तो मुद्दे तो सब सब जगह हर लोकसभा क्षेत्र के अलग अलग होते हैं।
आपकी लोकसभा जो अलवर है, इसके मुद्दे क्या हैं?
अब अलवर लोकसभा से नहीं, हम तो अपने गांव के मुद्दे उठाते हैं। गांव के गांव के मुद्दे ये है कि अभी तक यहाँ ना तो रेलवे स्टेशन पे कोई ट्रेनों की सुविधा है।
गांव के मुद्दे बता दीजिए।
कई बार दो बार एक तो बरेली एक्सप्रेस रुकी थी बीच में, वो बंद हो गई यहाँ। और जो ट्रेनें रुकती थी वो भी बंद हो गई। अब मात्र ये ट्रेनें जयपुर के लिए कोई नई साधन है, खैरथल से पकड़ना पड़ता है या फिर रेवाड़ी से या अलवर से। ऐसा हो जो हमारे आसपास के 20-25 गाँव का एरिया है रेलवे स्टेशन हरसोली, अगर यहाँ कोई एक्सप्रेस गाड़ी रुके, आने जाने की सुविधा हो तो बढ़िया। ये मुद्दे हमारे
व्यापार को भी बढ़ावा मिलेगा अगर यहाँ पर साधनों की हम बात करें। अच्छा, एक चीज़ और मेरा सवाल है, भारत को लगभग सत्तर से अधिक साल हो गए आज़ाद हुए, पिछहत्तर साल हो गए आज़ाद हुए, अभी भी गांवों के अंदर बसों की सुविधाएं नहीं है। ग्राम पंचायत की अगर हम बात करें, चाहे वो विधायकों की कमी लगा लीजिए, चाहे वो सांसदों की कमी लगा लीजिए, तो क्या अब की बार ये मुद्दा, क्योंकि देखिए जब विधानसभा चुनाव हो रहे थे तो लोग मोदी के नाम से वोट मांग रहे थे, अब जब मोदी का खुद का चुनाव है तो क्या विधानसभा के मुद्दे भी आएंगे इसमें?
बिल्कुल आएंगे भाई साहब। और मेन मुद्दा यही है कि राजस्थान रोडवेज जो पहले हर बीस मिनट में चलती थी अपने खैरथल से बहरोड, अब एक एक घंटे में बस आती है। और जो कोट कासिम से हरसोली, हरसोली से कोट कासिम के लिए कोई साधन नहीं राजस्थान रोडवेज का। सुबह जयपुर से तीन बसें आती हैं, दो राजस्थान रोडवेज एक प्राइवेट। उसके अलावा सारे दिन टेम्पो में सवारियों को लद के जाना पड़ता है। एक टेम्पो में पंद्रह पंद्रह बीस बीस आदमी बैठ के जाते हैं।
<clears throat> अभी बाबा बालकनाथ सांसद थे, पाँच साल सांसद रहे, साढ़े चार साल सांसद रहे, अब वो तिजारा से विधायक बन चुके हैं। तो उन्होंने ऐसा क्या काम किया अपने हरसोली के लिए या पूरे अलवर लोकसभा क्षेत्र के लिए, कोई ऐसा एक काम हो?
ना साहब, वहीं तो कुछ भी ना करो, ना कोई बालक नाथ नहीं करो, ना कोई चार नाथ नहीं करो। ये तो नौ साल बेकार ही गए हमारा।
विधा सांसद के तौर पर आप बालकनाथ से और
हमने तो मोदी से ही वोट दिया था, हमने कोई बाबा जी थोड़ी दिया था।
तो आप देख सकते हो यहाँ पर लोग स्पष्ट कह रहे हैं कि हमने बाबा बालकनाथ को ना तो वोट दिया था, ना ही बाबा बालकनाथ ने हमारा कोई काम कराया, और हमने मोदी को वोट दिया था और मोदी ने ही हमारा कार्य कराया।
और अब भी मोदी नहीं देंगे हम तो साहब।
जैसे और आगे भी मोदी को ही वोट करेंगे, ये भूपेंद्र यादव को वोट नहीं करेंगे।